आगे बढ़ने से पहले हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि आपको इंडियन माइनिंग इग्जामिनिशन की अपडेट्स सबसे तेज मिलती रहें हाई आगे बढ़ने से पहले मैं आपको सजेस्ट करना चाहूंगा कि अगर आपने अभी तक हमारा इसे पहले का वीडियो जो बेस्ट था रेगलिशन की उपर ही अभी तक नहीं देखा है तो सबसे पहले वो सब वीडियो देख लेएं दा लिंक इस गिवन इन देस्क्रिप्शन तो हमाईसा की तरह देर ना करते हुए चल ये कुछ नया सीखते हैं So, the first regulation of today's video is regulation 181 Maintenance and Repair of Safety Lamp Safety Lamp की देख भाल वमरमत Now, according to this regulation, हर Safety Lamp को ठीक से Assembled किया जाएगा और उसे अच्छी हालत में रखा जाएगा कोई भी Defective Lamp को तब तक इसू नहीं किया जाएगा जब तक कि उस Defect को ठीक नहीं कर लिया जाता According to this regulation, अगर किसी Safety Lamp की Wire Gauge यानी जालियां तूट जाती हैं या जल जाती हैं तो उसके बदले नहीं जालियां लगाई जाएगी कभी भी तूटी या जली जालियां को रिपैर करके यूज नहीं किया जाएगा According to this regulation, कभी भी Safety Lamp के तूटे काँच, जालियां या अन्य भाग को Lamp Room में नहीं रखा जाएगा Basically हम लोग ऐसा इसलिए करते हैं ताकि कोई भी परसन गलती से भी तूटे काँच, जालियां या अन्य भाग Safety Lamp में ना फिट कर दे According to this regulation, Safety Lamp का Glass या Electric Safety Lamp का Bulb अगर बदलना हो तो Chief Inspector दोआरा Approved Type के ही Glass और Bulb लगाए जाएगे Safety Lamp के अगर किसी भाग को बदलना हो तो ऐसे भाग वैसी कमपनी दोआरा Manufactured होने चाहिए जिसने Safety Lamp को बनाया है हलांकि Safety Lamp के पलीते या बैटरी बदलना हो तो आग किसी भी कमपनी का हो सकता है According to this regulation, Safety Lamp में रिपेर किये हुए भाग नहीं लगाए जाएंगे According to this regulation, Safety Lamp में यूज होने वाला तेल, Chief Inspector दोआरा Approved Type का होना चाहिए According to this regulation, कोई भी ऐसी Electric Safety Lamp तब तक इसू नहीं की जाएगी जब तक कि उसका बैटरी और हेटपीस के कभर ठीक तरह से जुड़े ना हो According to this regulation, कोई भी ऐसी Electric Safety Lamp इसू नहीं की जाएगी जिसके Charging उचित रूप से ना हुई हो According to this regulation, कोई भी Electric Safety Lamp को केबल से लटकाया या पकड़ा नहीं जाएगा Now, यह हो गया Complete Regulation No. 181, अब डिसकस करते हैं Regulation No. 182, Precautions to be taken in Safety Lamp Room Safety Lamp Room में सावधानिया According to this regulation, कोई भी Unauthorized person Lamp Room में इंटर नहीं करेगा According to this regulation, जहां Safety Lamp में Petrol, Benjol या Unvolatile Spirit काम में लिया जाता है तो वहां Lamp साफ करने, Fit करने और तेल भरने का काम एक अलग रूम में किया जाएगा ऐसी रूम में एक दिन के खफ़त से अधिक तेल नहीं रखा जाएगा और जिस टेबल पर Lamp साफ करने, Fit करने या तेल भरने का काम होता है उस टेबल पर Internal Relighter को खोलने, Repair करने या Fit करने का काम नहीं किया जाएगा साथी साथ ऐसी Lamp Room में उचित प्रकार के Fire Extinguisher sufficient quantity में रखे जाएगे तो ये हो गया आज का complete वीडियो on the topic, some regulation which are related to flame safety lamp and important for upcoming gas testing examination अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज इस वीडियो को जादा से जादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करें अगर आपके मन में कोई thought या doubt है तो प्लीज इस वीडियो के comment section में जरूर बताएं अगर आपने अभी तक हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर आपको या वीडियो अच्छा लगाए तो प्लीज इस वीडियो को लाइक भी करें साथी साथ अगर आप हमारे टेलिग्राम गुरूप में जुड़ना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में दिये लिंक पर जाके क्लिक करें तिल दन असल्वेज जय हिन जय भारदग्थ